हेलो दोस्तों, welcome to crazytronics. आज की हमारे वीडियो का टॉपिक है Variable और Datatype. Variable और Datatype का यूज़ arduino programming में किस तरह किया जाता है, इसके बारे में हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। Variable और Datatype के कंसेप्ट को समझने के लिए आपको एक एग्जांपल दूंगा, इससे आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। मान लीजिए आपके पास में दो ग्लास है और दो ग्लास में से आपने एक ग्लास में रखे हैं पानी और दूसरे ग्लास में आपने रखे हैं जूस को। तो ये जो ग्लास थे ये पहले से खाली थे। जब हमने इसमें पानी डाले और जूस डाले तब हम इसको अलग-अलग नाम से इसको कॉल करेंगे। पहले हम इसको नॉर्मली ग्लास ही बोलते थे, लेकिन अब हम क्या बोलेंगे, इसको एक ग्लास को बोलेंगे ग्लास ऑफ वाटर और दूसरे ग्लास को बोलेंगे ग्लास ऑफ जूस। तो इन दोनों ग्लास को स्पेशल क्या बनाया कि इसके अंदर हमने क्या रखा है। एक ग्लास में हमने पानी रखा है इसलिए इसको बोले ग्लास ऑफ वाटर, और दूसरे ग्लास में हमने जूस रखा है इसलिए इसको बोले ग्लास ऑफ जूस। अब आपको सेम यही कंसेप्ट Variable और Datatype में लगाना पड़ेगा। जिस तरह से आप ग्लास के अंदर कोई लिक्विड को स्टोर कर रहे थे, ठीक उसी तरह से Variable के अंदर भी आप कोई डेटा को स्टोर करके रख सकते हैं। Variable भी एक तरह का ग्लास रहता है, एक तरह का कंटेनर रहता है, एक तरह का खाली स्पेस जैसा रहता है, और उस स्पेस के अंदर हम लोग डेटा को स्टोर करके रख सकते हैं। और जिस तरह से हम ग्लास के अंदर अलग-अलग टाइप के लिक्विड स्टोर कर रहे थे, ठीक उसी तरह से हम Variable के अंदर भी अलग-अलग टाइप के डेटा को स्टोर करके रख सकते हैं। ये डेटा Integer टाइप के डेटा भी रह सकते हैं, एग्जाम्पल के लिए 1 2 3 4 इस टाइप के डेटा को भी स्टोर करके रख सकते हैं। और Variable के अंदर हम लोग कैरेक्टर Datatype को भी स्टोर करके रख सकते हैं, जो कि रहता है ए बी सी डी, इस टाइप के हम डेटा को भी हम लोग स्टोर करके रख सकते हैं। जैसा कि हमने पहले देखा था कि ग्लास के अंदर हमने जो लिक्विड स्टोर किया हुआ है उसके हिसाब से हमने ग्लास का नाम रखे थे। जैसे कि हमने अगर ग्लास में पानी रखा है तो हमने उसको बोला था ग्लास ऑफ वाटर, और ग्लास के अंदर अगर हमने जूस रखा है तो हमने उसको बोला था ग्लास ऑफ जूस। ठीक उसी तरह से अगर Variable में Integer डेटा स्टोर है तो उसको हम बोलेंगे Integer type Variable, और अगर Variable के अंदर कैरेक्टर डेटा स्टोर है तो उसको बोलेंगे character type variable. I hope कि ये एग्जांपल आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर Variable की सिंपल डेफिनेशन देखेंगे तो Variable जो रहता है वो एक तरह का कंटेनर रहता है, एक तरह का स्टोरेज रहता है जिसमें कि हम डेटा को होल्ड करके रख सकते हैं, उसके अंदर डेटा को स्टोर करके रख सकते हैं। और जो Datatypes है उसका नॉर्मल मतलब होता है टाइप्स ऑफ डेटा। Arduino की प्रोग्रामिंग में जिन Datatypes का यूज़ किया जाता है वो कुछ इस तरह से है: integer, character, float, double, array, long, string. उसके बाद में आता है boolean, byte, unsigned integer, unsigned character, unsigned long, void. तो इतने सारे टाइप्स है Variable के जिनका यूज़ किया जाता है arduino programming में।
दोस्तों, इतने सारे datatypes को हम इस वीडियो में नहीं देखने वाले। जैसे जैसे इसका प्रोग्रामिंग में यूज़ किया जाएगा उस हिसाब से हम हर एक datatypes को एक सिंगल वीडियो में देखेंगे। लेकिन फ़िलहाल के लिए इस वीडियो में हम लोग integer और character datatype को देखेंगे, जिनका यूज़ सबसे ज़्यादा arduino programming में किया जाता है। तो हम सबसे पहले देख लेते हैं integer datatype variable के बारे में। जो integer datatype variable रहता है ये स्टोर करता है integer नंबर्स को। Integer number means 1 2 3 इस टाइप की जो नंबर्स है, इन सारे नंबर को integer datatype variable store करता है। और इसका कीवर्ड रहता है इंट और इसका सिंटेक्स रहता है इंट, उसके बाद में आपको लिखना पड़ता है Variable का नाम और उसके बाद में वैल्यू कि आप उसके अंदर कौन सा नंबर स्टोर करवाना चाहते हैं। हम इसका एक एग्जांपल देख लेते हैं। मान लीजिए मैंने लिखा int i equals to two, तो यहाँ पर मैंने जो इंट लिखा वो है कीवर्ड, आई है यहाँ पर Variable का नाम और 2 है Variable की वैल्यू जो कि आई में स्टोर होंगी। और यहाँ पर हमने जो इक्वल का जो साइन दी है उसे कहते हैं असाइनमेंट ऑपरेटर, कि हमने आई Variable के अंदर जो वैल्यू असाइन की है वो है 2। इसके बाद में हम देखेंगे character type variable. जो character type variable रहता है वो कोई भी अल्फ़ाबेटिकल सिंबल को स्टोर करके रख सकता है। एग्जाम्पल के लिए ए बी सी डी इस टाइप की जो सिंबल रहते हैं, लेटर रहते हैं, इनको स्टोर करता है character datatype variable. और ये जो character datatype variable रहता है इसका कीवर्ड रहता है कैर, सी एच ए आर, और इसका सिंटेक्स रहता है कैर Variable नेम और उसके बाद में letter. Character datatype variable का हम एक एग्जाम्पल देख लेते हैं। मान लीजिए मैंने लिखा कैर आई इक्वल्स टू एस, यहाँ पर कैर जो है इसका कीवर्ड है, आई Variable का नाम और एस है Variable की वैल्यू, कि हमने आई Variable के अंदर एस वैल्यू को स्टोर करवाए। आपको यहाँ पर एक बात याद रखना पड़ेगा कि आप जब भी character datatype variable में कोई वैल्यू को स्टोर करवाते हो तो आपको उस वैल्यू को सिंगल कोट में लिखना पड़ेगा। जैसा मैंने यहाँ पर आई Variable के अंदर एस वैल्यू को स्टोर करवाया हूँ तो यहाँ पर मैंने एस को सिंगल कोट में लिखा हूँ। तो इस तरह से हमने देख लिए character datatype variable के बारे में भी। दोस्तों, इस वीडियो में हमने Variable के बारे में देखा, datatypes के बारे में देखा, arduino programming में जिन datatypes का यूज़ होता है उसके बारे में देखा, और साथ में हमने integer और character datatypes को डिटेल में देख लिए। I hope कि आपको Variable और datatype का कंसेप्ट समझ में आ गया होगा और साथ में आपको integer और character datatypes भी समझ में आ गए होंगे। दोस्तों, अगर आपको इस वीडियो में अभी भी कोई डाउट है तो आप हमसे comment करके पूछ सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को like कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो arduino की प्रोग्रामिंग सीखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए, जिससे कि हम जब भी arduino की प्रोग्रामिंग के tutorial अपलोड करेंगे तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। दोस्तों, वीडियो को आखिरी तक देखने के लिए थैंक यू सो मच.